नमस्कार दोस्तों स्वागत है एक नए वीडियो में आज की इस वीडियो में मैं आप सभी को बताने वाला हूँ कि दो या दो से अधिक आपके पास pen drive है या memory card है और आप एक mobile phone में उसे connect करना चाहते हैं तो कैसे करेंगे वीडियो में आखरी तक बने रहिए देख सकते हैं मेरे पास एक mobile phone है गाईज और pen drive और card reader बहुत सारा है देख सकते हैं यहाँ पर देख लिजे दिख रहोगा आपको हम इसे एक mobile phone में connect करने वाले हैं कैसे connect होगा सारा कुछ बताएंगे इस वीडियो में आखरी तक बने रहि सबसे पहला equipment जो है गाईज वो है OTG एक OTG आप ले लिजेगा यदि आपका charging jack type C है तो type C का OTG लिजेगा type B है तो type B जैसा भी phone का हो OTG है OTG है mobile phone में लगा देते हैं लगा देने के बाद गाईज आपको setting में जाना है setting में OTG का एक option रहता है उसे enable कर लेना है चलिए enable कर का USB है देख सकते हैं यह दो से 300 रुपया में आपको मिल जाएगा Flipkart या Amazon पर वीडियो के description में इसका link भी दिया हुआ है यह खरीद लिए उसके बाद इसे आप mobile phone में set कर लिजिए अब आपके पास यदि memory card है दो दो या दो से अधी तो ऐसा card reader आपको लेना पड़ेगा ज वाइस online लिजिएगा तो थोड़ा costly पड़ेगा तो मैं recommend करूंगा कि इसे offline ही purchase किजिएगा यह card reader है इसमें memory card लगा दीजिए और इसमें memory card लगा दीजिए memory card लगाने के बाद आपको डाइरेक्ट यह जो USB हाब है USB हाब इसमें आपको set कर लेना देख सकते हैं ऐसे set कर लेन अबर एक और देखिए यह light जलने लगेगा इसमें जैसे set होगा देखिए यह दोनों set हो गया है देख सकते हैं उसके बाद यदि pen drive है तो pen drive ही इसी तरह से आप connect कर सकते हैं mobile phone में यह 3 pen drive और USB port बचा हुआ है देख सकते हैं यानि कि 4 memory card यह 4 pen drive एक साथ हम connect कर सकते हैं देख हैं जैसा कि आपने देखा हमने कैसे connect किया हमें उमीद है कि आपको यह वीडियो काफी पसंद रहा का वीडियो पसंद है तो लाइक कीजिए यदि कोई problem आ रहा है connect करने में वीडियो के comment section बताइएगा और हमसे आप contact कहना साहते हैं तो Instagram का link video के description में Instagram का ID आपको आप स्क्र आप